नमस्कार पुणाम कैसे हैं आप सभी जैसा कि मैंने बोला था कि मैं 12 बजे लाइब आओंगा और थोड़ा सा बिलंब हो गया तो इसके लिए छमा चाहता हूं आप सभी से और सब्जेक्ट यही है कि जो अपने इंडस्टी में चल रहा है उसका कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि इसका कोई निशकर्स क्या निकले या क्या निकाला जाए या सटीक रास्ता क्या होगा आप सभी लोग जुड़ जाएए फिर मैं आप सभी से बाते करूँगा और आप सब के बीच अपनी बात साजा करूँगा और जितने लोग जुड़ रहे हैं वो शेयर भी कर दें ताकि मेरी बात सभी लोगों तक पहुंच सके बड़ा होना कोई छोटी बात नहीं है आप बड़े हैं लेकिन आप कैसे बड़े हैं ये चीज़ आपको सुचना चाहिए हम बात कर रहे हैं एक वाइरल वीटियो में बड़े भीया खेशारी लाल जी बोल रहे हैं कि फलाने का इतना उकात है फलाने का इतना उकात है लाइब में उन्होंने उनके लाइब से शुरू करते हैं उन्होंने लाइब में बोला कि फलाना ये चलता है राइटर मेरा फार्चुनर से चलता है तो मेरा पहला कोश्चन है आपसे कि आपका कौन सा राइटर और कौन सा मुजिक डिरेक्टर दोनों का बात करूं आपने सिर्फ राइटर बोला है तो मैं आपसे मुजिक डिरेक्टर की भी बात कर रहा हूं कौन सा राइटर आपका और कौन सा मुजिक डिरेक्टर आपका फॉर्चुनर से चलता है जिसने गाड़ी ली भी है ना राइटरों में तो मैं बहुत कम लोगों को देखा हूं और बागे मुजिक डिरेक्टर में भी जितने लिए न तो वो आज अपने पैसे से अपनी किस्त भरते हैं वो आपकी कमाई से नहीं चलते हैं और कोई राइटर फॉर्चुनर से नहीं चलता है मैं दावे के साथ कह रह स्याम देहाती चलते हैं प्यारे लाल यादव जी चलते हैं और कौन है राइटर आपके या कोई राइटर जो आपका सुन रहा हो और वो फॉर्चुनर से चलता हो तो वो आए लाइब ठीक है आपने जितने लोगों का नाम गिनाया है उसमें से किसी के पास फॉर्चुनर रही है अुरल कर रहे हैं बात कर रहा है महाराज मूह से आप कुछ भी बोल दे रहे हैं और आप किसकी आउकात नाप रहे हैं समर सिंग की आप फॉर्चुनर से चलते हैं न आ आप से महिंगी गारी से चलते हैं समर्सिंग फोर्ड इंडिवर गाड़ी का नाम है टॉप माडल विट संद्रोफ और अपने मन पसंदीदा नंबर से ठीक है यह कौन सी बात हुई कि आप कमरे में बैठ करके मंच पर हैं तो भाई-भाई समाज में हैं तो भाई-भाई कमरे में बैठ करके आप मतलब इतनी गंदी बात करेंगे है यह है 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 हगते हैं आप जरम आ रही मुझे लजवाद ही आप पुर्डिस्ट्री को अब मेरे भी संपर्क है हिंदी इंडिस्ट्री में सुबह से फोन आ रहे हैं महराज ऐसे कोने करता है मुझे हग दिया इसे समर्सिंण जाटे का बारत हो है यह बात होती है आप अपने आपको सूपर्स्टार बोलते हैं आप है सूपर्स्टार और माना आप हैं तो आपका यह लेंग्वेज होना चाहिए यार वर्जस्व की लड़ाई में आपने यह मतब क्या समझ रखे हैं खायब अगर लोग मर रहा है समर सिंग कल्लू रिटेश पांडे खायब अगर मर रहा है समर सिंग के पास फहोड ईंडीवर है कल्लो के पास एक सकार्प्यो एक फरक्यूनर यव्लाई रिटेश पांडे के पास ने क्राद करें मर्सूर रिटेश पांडे की चीनल वर रोवर है फर्चुनर है आप किस चीज़ की बात कर रहे हैं पांच लाग पांच लाग की उकाद सिपमता बच्चन ही ही एरो हैं सारुखान ही ही एरो हैं गोबिंदा ही ही एरो हैं नमाजुद्दीन सिद्ध की नहीं ही एरो हैं पंकस्तिर पार्ठी ही एरो नहीं है आप अंदर से कुछ और है महाराज और बाहर से कुछ और देखिए डरने वाला काम वो करेगा जिसको जिसकी रूजी रूटी चलती होगी इस म्यूजिक में मैं उसमें का म्यूजिक डिरेक्टर नहीं हूँ जो हर्मुनिया कपार पर रखके पीछे पीछे गुमूंगा ना कभी घूमा है ना कभी घूमूंगा मैं पान का दुकान खोलूंगा चलेगा स्वाभिमान से जीना आता है लेकिन आपके अंदर वो नहीं है यार नंबर वन नंबर वन नंबर वन मतब क्या है नंबर वन क्या है नंबर वन पर हो गया तो अच्छी बात है हम सब बधाई देते हैं आपको लेकिन इसका मतल यह नहीं है कि आप किसी को टार्गेट करके आप बोलोंगे कि फलाने जी का का इतना नहीं गया हमारे जी का इतना गया मैं वर्ल्ड पे छे नंबर पर हूँ ज़ा आपको सोचना चाहिए भाई साब और आपके चाहने वाले हैं आपको करोडों लोग चाहते हैं तो ऐसा नहीं है कि समर रितेश प्रमोध गुंजन कलू इन लोगों को चाहने वाले लोग नहीं है डाइ गंटे के सीनेमा में आप क्या दिखाते हैं क्या दिखाते हैं आप इतना बड़ा सिल्वर जूबली स्टार रा चुके दिनेश लालयादो जिनकी फिल्में सो सो मिलियन हैं उन्होंने कभी एक केक नहीं काटा एक जो होता है न आप सीखिए महराज आपको बहुत सीखना है आप बोलते हैं आप उसको पीछे पड़ जाते हैं आप उसको अपने से नीचे दिखाना चाहते हैं आप जिस भी महफिल में बैठते हैं वहाँ आपकी बात यह होती है कि सिर्फ आप बोलेंगे और बाकी लोग सुनेगा मेरे हाँ नहीं हुआ और अवकात अवकात की बात करते हैं महराज चार लाख रुपया आज भी बाकी है गाने आप नहीं ले गए मैनेजर बदल दिया तो अब मैनेजर बदल गया तो अब हमारा पैसा कतम सच्छा ही दुनिया के सामने आनी चाहिए वो मैनेजर बोलेगा कि क्या है उनसे उनसे बैट की साब करो अब बोलेगे पहले काम दो तो पैसा जाएगा तो यह होगा तो फोई हुआ है अगर आवकाद तो चारलाक रुपे मारी है मारे मूँपे कि हमारा गाना दो और अगर नहीं भी है तो भी बताइए मैं लाइट बोल लाओं आपको फ्री में दूंगा गाना आपके जो आठ दस गाने मेरे यां ब्लॉक पड़े हुए हैं फ्री में दूंगा और आप आपने मांगा था वो लाइब रिकॉर्डिंग आज भी है मेरे पास दिव आपने फोन करके मांगा था कि भाई एक गाना दे दो उसमें से मेरे पास कोई गाना नहीं है उसको रिलीज कर दिया जाए हमने आपको बोला कि भाईया मेरा दिल बहुत बड़ा है मुझे आपने प्यार से बोला आपको गानाम ने दिया आप समझ सकते हैं कि आशीश्वर्मा क्या है मैं कभी भी अपने स्वाभिमान को करके काम नहीं किया अनक कर पाऊंगा चाहिए वो कोई स्टार हो मैं अपनी मेहनत अपने बदौलत पाया हूं और इंदस्ट्री में दो चार लोगों कि आया हूं ऐसे नहीं मैं और अगर आपने लिटी चोखा बेचा है आपने मेनत किया है तो बाकी लोग ऐसा नहीं है कि वो अम्बानी का अउलाद थे एक एक आदमी का हिस्ट्री पता है कभी कल्लू से पूछिएगा कि कल्लू के पापा कल्लू को कैसे गायक बनाएं कभी लिटिश पांडे से पूछिएगा कि वो आदमी कैसे गाय और कैसे सिंगर बने कैसे गायक बने कभी समर सिंग से पूछिएगा कभी पवन सिंग से भी पूछिएगा उनको याद होगा वो बताएंगे सिफाबी की स्टोरी चलती है लिटी चोखा लिटी चोखा आपने इतना लिटी चोखा किया कि एक अदनी उजवालों ने एक एपिसोडी बना दिया लिटी चोखा यार आप आप समझेए मैंने पूरा लिस्ट बना के रखा है कि आप से मुझे किस किस टॉपिक पर बात करनी है आज पब्लिकली आपने जूटी अफ़वा उलगा दी कि समर सिंग डेड़ सो लड़कों को ले करके खोज रहा है मारने के लिए जिसको मारना होगा वो डेड़ सो लेके खोजेगा नहीं निकल जाएगा दस गराम का पीतल देके इस सब चीजें बंद करिए मैं किसी का कमेंट पढ़ने नहीं आया हूँ मुझे सिर्फ और सिर्फ इस इंडस्टी से ये चीज खटानी है कि मैं नंबर वन हूँ मैं वह ऐसी इंडस्टी चाहता हूँ जिसमें अगर किसी का एक आदमे का गाना हिट होके तो हमारे सारे स्टार बोले यार देखो वो नए लड़के ने वो अच्छा काम किया वो भाईया का गाना बड़ा अच्छा है सब सपोर्ट करो वो इंडस्टी होनी चाहिए किसी को शरम नहीं आने चाहिए कि मैं ब्लूटीक आइडी से फलाने का गाना क्यों पोस्ट करूँगा उससे हमारे इंडस्टी बड़ी होगी बॉलिवूड बॉलिवूड करते हो यार ठीक है क्या आएगा बॉलिवूड के लोग आ करके आप क्या काम करके आपसे पैसा लेके चले जाएगे आपकी इंडस्टी उससे बड़ी नहीं होगी कभी नहीं बड़ी होगी कभी भी नहीं बड़ी होगी आप हमको बता दीजे जितने भी स्टार्स हैं जितने भी इंक्लूडिंग पवन भया आप स्वयम केसारी भया प्रिजेश पांडे कलू जी समर सिंग प्रमोध प्रेमी कोई भी आपका सबसे एतिहासिक गाना बॉलिवूड का आगमी आके देखे गया या आपका भोजपूरी का ही आपके गांव घर का आपका राइटर आपका यही टुटा फटा पहिनने वाला और साइकल से चलने वाला लोग दुख होता है बिकास आपको समझना चाहिए कि जो आपके पुराने दिनों में थे उनके लिए आपको भी रहना चाहिए और आज उन राइटरों को उन मुजिक डिरेक्टरों को भी बोलूँगा जो आज मुव में मिस्री रखके भूम रहे हैं आवाज नहीं निकल लही है कल मरोगे तो सद्धानजली की कीमत एक तुम्हारे और मैं लाइब में यह भी बोलता हूं कि कोई स्टार मेरे मरने कुछ अना पैसे की मदद मैंने उतना अपने परिवार के लिए बना रखा है और उतना में कर रखा हूं मैं इसलिए सान से बोलता हूं सौक से बोलता हूं और स्वाप इमान से बोलता हूं क्योंकि म्यूजिक मेरी मजबूरी नहीं है मैं धंदा नहीं है मैं बहुत सौक से काम करत ठीक है मुझे जो चीज अच्छी लगती है मैं वह बनाता हूं और अगर नहीं अच्छी लगी तो बना बनाया बिगाड़ के खतम भी कर देता हूं फिर दूसरा बनाता हूं मैं वह हूं यार आप नहीं बोलना चाहिए लेकिन आपने बहुत छोटे कलाकारों का केरियर खाया है बहुत सारे इंक्लूडिंग आपके साथ कुछ राइटर मिले कुछ कमपनियां मिली जिन्होंने सबका आज इंडस्ट्री में बहुत गिनके कलाक इस्टार है यार गिल्लों तुम्हारे पास कितने स्टार हैं इंडस्ट्री में फोमन सिंग केसारी लाल यादो दिनेश लाल यादो समर सिंग रितेश पांडे कल्लू प्रमोद प्रेमी गुंजन सिंग निलकमल सिंग और कोई एक आद्व छूट रहे हो तो माल लेजे वट गाने बजाने वाले तो यही लोग है ना लाइब देखा मैंने कितनी अच्छी छबी थी आपकी मनोज टाइगर के नजर में एक दिन पहले कितना बढ़िया बोला उन्होंने चरू ठीक है माना पाउंसिंग जक्की है गमंडी है अटिट्यूट है उनके अंदर आपके अच्छ शरम आती है अपने आप आप स्टार बोलते हैं या बनते हैं गलत है गाना को ले करके भी बाद किसी से किसी का कमेंट में भी बाद किसी के लिए लाइबा करके भी बाद कभी कुछ बोल देना कभी मतलब वो एयर लिफ्ट बाला बनना कि हमने सब को कहां से उठा करके लिए क्या आया दूबई इसे की नेपाल से बीजलों को बैठा करके डेड़ करोल लग गया मेरा महराज जो आपके साथ नहीं रहा हो आप बात कर रहे हैं कृष्णा बिदर्दी कृष्णा बिदर्दी ने आपके साथ क्या किया और आपको नहीं पता है आपके लिए कौन क्या किया है और आपने किसके लिए क्या किया है एक आपका तथाकतित मैनेजर सोनू पांडे हार गए चुनाओ डेड़ सो गोट से जो आदमी 24 घंटा आपके लिए मरने जीने वाला उस आदमी के चुनाओ परशार में आप नहीं गए क्योंकि हो सकता है आपका दो चार पास लाग रुपया का नुकसान हो जाता और वहां बिरादरी बाद हुई आप नहीं गए क्योंकि यादो कंडिडेट था तो भाईया आप या तो इन सब चीजों को अलग रखो और इंदस्ट्री को अलग रखो सब कुछ नहीं हो सकते आप सब कुछ नहीं हो सकते अप अंदर कुछ और हैं बाहर कुछ और हैं दोगी हैं आप बहुत बड़े ढोंगी हैं और आप सोचो कि आप से कितना प्यार करता है आदमी याद आपने जिनका जिनका नाम लिया कलू का रिदेश का समर का प्रमोध प्रेमी का वह सब आज भी अगर वो विडियो भी पो कई भी बाइट ते हग देते हैं बिना पीए हग देते हैं एक को तो आप बोल लें वो पी के हगते हैं आप बिना पीए होस में हग रहे हैं भाबा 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 अरे बोडी बनावा जीम कर तीन महिना एमेदा तीन महिना ओमेदा महराज आप किसी के प्राइस का कल्कुलेशन करने वाले कौन होते हैं ओवर्ड तो नहीं करा रहे हैं कि हाँ उनका पांच लग काउकात है उनका दस लग काउकात है यह एलबम के मुजिक डिरेक्टर है वो फिलिम के मुजिक डिरेक्टर है आप लोग सिर्फ अपना वर्जस हो जानते हैं गलत है और ज्यादा देर का लाइब नहीं करूंगा मैं बस मेरी एक जवाल का जबाब कौन राइटर फार्टूनर से चलता है ठीक है आपने जितने लोगों का नाम गिनाया है स्यामद्याती के पास था ही नहीं मुझे पता है और आज आज जी अभी गाड़ी लिये हैं हमको लग रहा है सालवर हुआ होगा वो भी कोई शुप्ट वेयार सुच की कोई गाड़ी लिये हैं फोर्विलर ही है कुंदन पृत आज भ और जो भी है कोई नहीं है ठीक है और भाई साब मैं यही कहना चाहूंगा कि हम लोग का भी परिवार है और आप लोग मंच पर पैसा लेके चड़ते हैं काउंट में पूरा क्रेडिट करके चड़ते हैं तो प्लीज कोशिश करिए कि मुझे मेरा पैसा जल से जल दे दीजे भीजवा दीजे और आप अपने गाने ले जाईए मजबूर होके मुझे कोट का सहरा लेना पड़ेगा तो क्योंकि मैं काफे दिन से चुप था बट आज आपने इतना बोला दो दिन से तीन दिन से इतनी हल्चल मचा रखी है तो जो कि मुझे ऐसा लगा कि नहीं मुझे है मतलब कहना चाहिए यह कहना चाहिए कि नहीं भाई और जितने भी लोग हैं बनारस में आपने कल्लू को समर को रितेश जी को प्रमोज जी को जिसको भी आपने बोला है अपने समर जी कल्लू जी जिसने भी जो भी हैं सब मेरे भाई हैं तो आपको लाईब आ करके छमा मांगनी चाहिए और मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लाईब आ करके एक बार माफी जरूर मांगें कि भाई मेरे चोटे भाईयों मेरे से गलती होगी ठीक है और दूसरी चीज़ यह कि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो जितने भी लोग देख रहे हैं इसमें बनारस के भी लोग होंगे मैं बनारस के कासी फिल्म संस्था के जो अध्यच है और बनारस में और भी जितने तमाम आठिस्ट हैं सबसे यही अनरोद करूँगा कि आप लोग इनका काम न करें क्योंकि अगर ये मैंने देखा कितने प्यार से कल्लू जी अभी आपके साथ दो दिन पहले आप इक गाने पानी-पानी पर रील्स बना रहे थे छेयर किया उसके अंदर तो कोई मलाल नहीं दिखा की नहीं ही चोरी नहीं दिखी कोई उसको क्या बूलते हैं नमक खरामी नहीं दिखी मुझे किते प्यार से एक स्टार एक स्टार का सुखिए चलो भाया का गाना है प्रमोट करते हैं सब ने बनाया और आपने क्या सोचा कि मतलब ये लोग जुक रहे हैं वो गलत सोच है आपकी वो गंधी सोच है और ये गंधी सोच आप जब से इस लाइन में आया है तब से है चोरी गाने की मेरे कितने गाने चोरी करके बने हैं मैंने नहीं बनाया दूसरे से बनवाया है आपने बोलिये गलत या सही इस बात का भी जबाब दीजिएगा इस बात मेरे खुद के मैं जितनी कंपोजीशन बनाया हूँ उसमें से बहुत सारे चोटे-चोटे सिंगरों को मैंने गवाया है वो कंपोजीशन आपने उठाके गाई हैं और फिलम में डाले हैं और मुझे बनाने को आया है मैंने नहीं बनाया है क्योंकि आश्वी स्वर्मा का असू वोटर्स को भी कहूंगा कि उसमें लिखो अमबानी से भी बड़ा मकान बन रहा है अमबानी के छट पर एक हेलकाप्टर दो हेलकाप्टर उतरेगा वहां तो पूरा मैदान है बैंच्चोद एरपलेन उतारो फाइटर जेट उतारो दिखावे की राजनी बंद करिए दिख भी लाइब आएंगे पता है चार हजार चालीस हजार भी हो सकता है इतने लोग आपको जानते हैं या इतने लोग आपको समय देते हैं पता है एक चीज मैं बोलूँगा जब एक समय पावन भीया का गाना आता था तो यह रिदेश जी और समर जी मतब इस्ट्रगल पिरियो वह जो आप लोग गाते थे न उस धुनकों करके बहुत इंज्वाय करते थे और उस चीज को बनाते भी थे सब्दतों नहीं लेते थे यह चोटे कलाकार कभी भी नहीं लिया मेरी बात ध्यान से सुनिएगा और जितने लोग देख रहे हैं प्लीज सेयर करिए ताकि ये बात पूरे इंडस्ट्री में जानी चाहिए जो आप लोग गाते थे मैं पॉन भया को भी बोल ला हूं कि सारी भया आपको भी बोल ला हूं कि आप दोनों लोग जो गाते थे दिनीज भया तीनों लोग और भी जो उसमें बड़े स्टार्स थे लोग गाते थे उस चीज को ये छोटे सिंगर धुन कापी करते थे पूरे स्टूडियो की पूरे सिंगरों की रोजी रोटी चलती थी कोई रोता नहीं था पूरे सब खुश थे सब खुश थे लेकिन ऐसा पल्टा जब सी ये छोटे सिंगरों का गाना उटा के आप लोगों ने चलू करते हैं इस्पेसली आप किसाड़ी विया आप आप आपको नहीं पता कि इस छोटी सी हर्कत से किसी का कैरियर बरबाद हुआ है, बहुत सारे सिंगरों का कैरियर बरबाद हुआ है, और आप कभी ये मज़ सोचना कि मैं जिधर चलूँगा उधर जिन्दगानी, रवानी और मस्तानी सुवानी चल पड़ेगा ऐसा कुछ नह हम आज भी जी खा रहे हैं आप से नहीं मिले थे उसके पहले भी मेरी लाइफ यही थी राजा की तरह उठता हूँ काम करता हूँ साम को मन पसंद खाना खाता हूँ मन पसंद वाइन विस्की फीता हूँ सो जाता हूँ और आपके साथ रहा हूँ आपको पता है मेरा कि मैं किस तरद से मेरा लाइफ स्टाइल क्या है वो सिस्टम समझ चलता हूँ तो आपको नहीं पता है कि कितने सिंगरों का रोजी रोटी खतम किया है आपने उनकी आहा लगेगी आप अगर ऐसे जग़ जग़ बैज़त हो रहे हैं तो इसका रिजन यही है अपसे भी यह आपकी इंडस्ट्री है बचा लीजिए छमा मांगिए इन छोटे सिंगरों से लाइबा करके कि आज के बाद से आप ऐसा नहीं करेंगे सबको प्यार करेंगे जो मुँ में है वही दिल में भी रहे वही दिमाग में रहे जो दिल में है वही दिमाग में भी रहे वही मुँ में भी रहे सब और से सिर्फ एक बनो पानी ग्लास में जाए तो ग्लास से इसा रहे है कि कटोरे में आये तो कटोरे जैसा रहे तो सब सबसे उसी भाव में मिलो यह दिखावे वाली चीज़ें जानते हैं, आपको बराबर दिखावा करने पर मजबूर कर देंगी मेरी free advice है, फिर से सुनिएगा, यह दिखावे वाली चीज़ आपको पर्मानेंट दिखावेदार बना देगी मन्च पे जाओ तो दिखावा करो घर में रहो तो दिखावा करो गाना गाओ तो दिखावा करो क्या है आप बहुत बड़े स्टार है आपके उपर पत्रा हो जाता है क्यों क्यों हो जाता है आप बैशाली में आपके शो में लफड़ा हुआ, किसी का सरफटा, किसी का कुछ हुआ, आप भी बच के निकले सो डिल सो डेला, आप भी बता रहे थे, आपको भी लगा था क्यूं? महालीजी सोची समझी साजीस थी क्यूं हुई? आपका भी हैवियर उसादनी के प्रतियसा रहा होगा या फिर कुछ तो रहा होगा? और आज आप बोलना है कि जांट पांच लाग के आउकाद नहीं जब आप इंडरस्टी में आया थे तो आपकी कितनी के आउकाद थी? आपने बहुत हिट दिया है, बहुत पैसे बनाये हैं, बहुत नाम कमाया हैं, इनको तो ये तो आपके सामने छोटे भाई है, आपने जोड दिया, आप हमारे स्टूडियो में कलू को बोल ले थे कि बाबा-बा-बा-बा-बा, अरे बाबा, मैं आपसे पहले अपने से पहले आपको इस्टार मानता हूँ, आपकी इज़त इसलिए करता हूँ कि आप मेरे सिर्फ पहले से इस्टार हैं और आप बंद कमरे में बोलना है कि क्या वकात है पांच लाग की वकात है इन लोगों की मतलब क्या है आप कहना क्या चाहते हैं पब्लिक आपको देख रही है पब्लिक सिर्फ आपको देख रही है ये इंडस्ट्री सिर्फ आप से है चलिए आपने नाम लिया बिखारी ठाकुर, भरष शर्मा ब्याज जी, मदन राय जी एक नाम आप छोड़ दिये थे रबिंदर राजु जी, गोपाल राय जी तो आपके नदर में इन लोग की अउकात कितनी है इनकी भी बतानी चाहिए थी और अपनी भी बतानी चाहिए थी यार्ड आपको उसी दिन चुलू भर पानी में डूप मर जाना चाहिए था जिस दिन आपकी बेटी के उपर कोई एक छोटा सा आदमी गाना गा दिया आपको उसी दिन समझ में आना चाहिए था कि आपका कृत्य कितना खराब हो चुका है कि लोगों की भणास ऐसे निकल लई है आपका जमीर मर चुका है आप इस्टारडम इस्टारडम पैसा पैसा इसमें आप अंध्य हो चुके हैं नंबर वन में आप अंध्य हो चुके हैं आपको सिर्फ लाइब आकर के रोना आता है बोलना आता है कि मैं गरीब का बेटा हूँ मैं लिट्टी बेचा हूँ यह सब धोंग है आपका क्या फायदा है मुझे बुलनेगा क्योंकि कोई बोल नहीं रहा है सब खाली नाम के हैं यहां पर जिगरा रखता हूँ यही बोल ला हूँ यही घर पर बैठा हूँ भेज दीजिए या परसंसक देड़ दूसरों हमारे पास भी अकेले हूँ यहीं पर कुछ भी नहीं है मैं मैंने गाली सुना है मैंने आज तक किंडस्ट्री में कभी गाली नहीं अई सुनी थी सिर्फ आपके सलते मैंने गाली सुना जब आपने लहना लखना हुआ गाया मेरी आन कमपोजिशन मुखडा मेरा अंतरा मेरा सेकेंड अंतरा रितेश पांडे का बनाया हुआ और यह अकलेश कश्चिप जी ने आपसे गवा दिया इसकी असलियत आपको भी पता है और अकलेश कश्चिप को भी पता है तो बनारस वालों अगर अभी भी आपके अंदर चाटू कारिता है चटूआ हो तो आप लोग काम करोगे बड़े भईया खेसारी लाल यादो जी का अन्य था एक साइट से बहिसकार क्योंकि हम ऐसे किसी कलाकार का काम नहीं करेंगे जो हमारे यहां के कलाकारों का या जो हम लोगों को पैसे रूपए और इस्जत और बैस्जत में तोले और जिसको लगेगा अरे यार तुम्हारे अंदर कुछ है तब के सारी लाल बना रसा रहे हैं क्यों नहीं पटना चले जाते क्यों नहीं छपरा में जाकर सूट करते हैं तुम लोग क्यों नहीं अपनी वैल्यू समझ रहे हो आप सभी टेक्निशन से मेरा अन्रोद है मैं यह नहीं कहूंगा कि नहीं तुम करो ही मत लेकिन अगर स्वाविमानी हो इस संगीत की रूटी खाते हो तो यह गाली तुम्हें नहीं पढ़ी है सब को पढ़ी है समर को नहीं पड़ी है को नहीं पड़ी है गुन्जन संगु पुरी इंडस्ट्री कुई गाली पड़ी है हमें नहीं करना उनका काम करो तू फोटो कीचा के डालो तुम्हारे लिए वो इस्टार होंगे मेरी और आइडिया आप देख लिजे मैंने सब के साथ, छोटा कला का राता है, वह भी, बड़ा कला का राता हूँ भी, करी नजर में तो आप गिर गये भाई साथ, ठाल करे कर रहे हैं, क्या है, आपको तो हमसे भी जलन कि भाई हीरो बन रहे हो तो क्या मैं हीरो नहीं बन सकता मेरा सकल आपसे खराब है या मैं गाता नहीं हूं या मुझे एक्टिंग नहीं आती मुझे डांस नहीं आता आप बोल रहे हैं मंच मंच की बात कर रहे हैं गाएंगे हिंदी हर विधा की बात करिए आप अही के गाना भोजपूरी में हम करें, ठीक है, हम भी गाएंगे, हो सकता है कि आप इस्टार हैं, तो आपको सौ लोग सुनेगा, सौ लोग हूटिंग करेगा, हम गाएंगे, तो सो लोग नहीं हूटिंग करेगा, लेकिन सुर में रहेंगे, प्रॉपर फिलिंग भी रहेगी जब छोटों से लड़ना स्टार्ट किया है आपने तो लड़िए अप छोटों से सुनिए छोटों का चानते हैं आपने एक सब्द से अपने सिर्फ एक बड़ बोलाई से आपने जितनी इज़तास तक कमाई थी चाहे वो किसी राइटर के लिए हो चाहे अपने फैंस के लिए भी आपके फैंस भी एक भी गाली मेरे इस लाइब में नहीं आया है एक भी गाली नहीं आया है क्योंकि वो गाली तो तब दिलवाई जाती है जब आप बोलते हैं गरी आवा से आपके साथ रहा हूं, आप मुझे पता है? dépend मैं मैं साथ रहा ूंँ आपका काम की यह है हूं तीन साल, मुझे पता है? तो आपको यह सोचना साथ ही है потому, आपने पूरा करियर अपना में आपना, जीतना कि इनका जिनका नाम लिया है कि उन्से आप अपने आज अपना कंपटीर करने वाले लोगों को बढ़ा लिया को यह का लाकार आपको प्यार करते थे जो आप वताamine कीं भ़ैया चलिए रील बनाएं जले сюда का इससोह बॐया का यह बाईया का जनमदिन है फ़ला है पो अ क्या करते हैं मैं किसी को कुछ बोलूंगा नहीं लेकिन भाई साब आपका असली चेहरा सामने आ गया है आप क्या हैं कैसे हैं क्यों हैं हर एक आदमी जानता था बोलता नहीं था लेकिन आपने खुद बोलने पे मजबूर कर दिया है अरे का कि भी के बोल दीए के दारु है दारु है दारु कम हाय पाbbe और दो धोलडिके कऊं किसी कमा और खड़ी अ क्या कर लिया चुम्मा ले लिये बोले कि दारु आप नई पीते हैं मैं भी दारु पीता हूं हाह कि इसको इश्यू क्यों बना रहा है आप आपने जो किया ठीक है आपने जो किया वो पहली बार हुआ होगा हो सकता है आखरी बार हो लेकिन आपसे भी पहले लोग करके गए हैं गए है ना तो आपके बाद भी आएंगे तो जाइट जिवात से जो आपके बाद आ रहा है वो आपसे थोड़ा छोटा होगा समर सिंग और रिटेश पांडे और प्रमोध प्रेमी आपका दिल जानता है कि प्रमुत प्रेमी का गाना के वज़े से आप कितना डिस्टर्ब रहते हैं पाउन सिंग के गाना के वज़े से आप कितना डिस्टर्ब रहते हैं समर कल्लू रितिर्स के गाने के वज़े से आप कितना डिस्टर्ब रहते हैं आपका दिल जानता है कि भाज़त था लेकर तोड़ का ओई अभी हमने बनाया था कमरिया पिया कमरिया पिया समर का उसी के सेम डिक्टोर थोड़ा सब कोड़ चेंज चुनरिया पिया चुनरिया पिया हुआ तो ये पैरेसी ये चोरी आपसे हाद जोड़ के निवेदन है बन करिये छोटे कलाकारों का मान सम्मान करिये यही हैं जो आप कल गुड़े होंगे न तो आपको इज़त देंगे आपका नाम लेंगे कहीं मंच पे आप पहुँच जाएंगे तो यही समर सिंग नाम लेंगे य यही रृतिष पांडे यही कलू और यही नीनिल कमल यही गुणजन यही पर मोद आपका नाम लेंगे आप वैसे बनिये हैं हमारा क्या है हम अरे एक समय था कोई और था कोई और था कोई और था बहुत मिजिक दिल्क्टर आएंगे बहुत राइटर आएंगे ऐसे ही आप लोग की भी श्रिंडी है आप पर्माणनेंट के लिए नहीं हो बॉस क्यों नहीं समझ रहे हो आप ठीक है आप डांस में आगे हैं और सिंगिंग में आगे हैं पपुलर्टी में आगे हैं तो इसका मतलब क्या है आप अपना आपको बैठेंगे इंडस्टी के किसी भी सीनियर या जूनियर कलाकार को आप कुछ भी बोल देंगे स्राम आती है आपको स्टार्ट बोलने में आपको नहीं आती आए है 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 मैं आप से फिर एक बार बोलूँगा कि आप लाइब आ करके छोटे नहीं हो जाएंगे माफी मांगिए छोटे भाईयों से अपने सोता समाज से बुलते हैं ना भगवान भगवान से माफी मंगना कोई छोटी बात नहीं है और मुझे उम्मीद है आप ऐसा करेंगे माफी मांगेंगे आप आपने बहुत कल़एंगे लोग फोन कर रहे हैं तो प्लीज फोन मत करिए फोन के बाद यह लाइफ खतम कर करने के बाद हम समझ लेंगे सबसे मैं किसी को अफसब्द नहीं बोलना और नहीं मैं किसी को कुछ भी कह रहा हूं लेकिन मुझे बोलना बहुत जरूरी था मैं कम से कम आज एक साल से चुप बैठा हूं इन सम्मुद्दों पर और इसलिए भी चुप बैठा था कि चलो कोई नहीं एक दिन भगवान इंसाफ करेंगे तब मैं बोलूँगा भगवान ने आज इंसाफ किया परदा फास किया तो बोलना तो जरूरी है आप आप बड़ हो बड़े बने रहो सब खुश करो दिखागा मत करिए स्याम दियाती की फैमली के साथ आपने जो किया है इतना बड़ा चीट किया तो नहीं आपको बोलूँगा मैं पुरा लाइब दिन भर चलेगा फिर भी आपका कारणामा खतम नहीं होगा तो छोटे सिंगरों का गाना गाना बंद करिए सिर्फ आप ही नहीं सबी स्टार से हाथ जोड़के निवेदन है छोटे सिंगरों गाना मत चुई आप लोग प्लीज और दूसरी चीज रिस्पेक्ट प्यार भाव पांस लाग पचास लाग आप ही देते हैं ठीक है आप रिकिए बहुत अच्छे मुद् आपका सिनेमा में मैंने मैंने भोजपूरी मुवी किसी की भी नहीं देखी आज तक मैंने किसी की नहीं देखी मतलब किसी की भी नहीं किसी की भी मैंने भोजपूरी सिर्फ टेलर देखता हूं टेलर देखके हसता हूं हस करके मैं वह जाता हूं सच बोलना हूं किसी को बु तो आपका रेट आपके अलबम के गानों से बड़ा है या सिनेमा से मेरे ही स्टूडियो में आपके गाने बिखते थे मेरे ही सामने आपके मेनेजर आपकी बोरी लगाते थे इंक्लूडिंग हम लोगों ने कितनी कमपनियां खड़ी करी हैं यह कहना तो आपका था ना कि हमने जी खड़ा कर दिया अब आप सारे कामापा खड़ा कर रहे हैं तो ट्रेंडिंग स्टार हैं आप आप किसी को भी खड़ा कर सकते हैं तो भाई आपने एक बात बोली कि तारो घर्वां में क्यों तो अनों के स्टार बना देंड आ जो नहीं हम भी खोल ले भी हमारे कमपनी को भी हम्म ला दीजिए कि ट्रेंडिंग में आठ को मीजिक को बना दिया साहरे गहामा को बना दिया आप को उसको बना दीजिए कि महराज यह कौन सी बात हुई कि तो रहों घरों हमें की तो उपड़ार बना गता इन सब चीजों से आपका जलन शीलता साब शलगता है किसके अंदर कितना गुबार बरा है कितनी गंदगी बरिया आपकी बातों से जलगता है ठीके तो अलग है माना आप अलग है सबसे अलग है आपकी मानसिक्ता अलग है आपकी सोच अलग है और सही में आपका दिमाग जो है न वहीं पे है वहीं जहाब बताये थे तो अपसे भी सुधार लाईए एक अच्छी इंडस्टी की सुरुवात करिए साल खतम होने वाला है लोगों से छमा मांग करके इस्पेसली आपने जिनका जिनका नाम लिया है कल्डू, रितेश, परमोध, समर इन लोगों से माफी मांगिए और इंक्लूडिक आपको पूरे इंडस्टी से माफी मांगनी चाहिए आपको पूरे इंडस्टी से माफी मांगनी चाहिए तो बाकी आपके अपनी सूजबूज और आपका अपना decision जो भी हो अच्छा लगा और बाकी आप सभी से नवेदन है लाइफ को मेरे share कर दें क्योंकि ऐसा नहों कि मेरी बात आप तक न पहुँच पाए मेरी बात पहुँचे आप तक और सुधार लाईए मालिक इसमें न सुधार लाईए आप बहुत अच्छे इंसान है बहुत महनती है मेहनत के मामले में मैंने अब तक जितने लोगों को देखा उसमें आपको मैं बहुत जाना मानता हूँ आप जिंग करके बोडी बनाए डान सीखे आप फाइट सीखे तो अच्छी बात है अच्छा करना चाहिए लेकिन आपने जो किया वो अपने लिए किया आपने किसी को स्टार नहीं बनाया आपने किसी को डांस नहीं सिखाया आपने कीमत आ किया कि इसका साले का पांच लाग कीमत है इसका दस लाग कीमत है है इसका दो लाग कीमत है यह सब हमसे नीचे हैं तो यह सब चीज जो है इंडस्टी बहुत अच्छे से चल सकती है और एक जम्हेदार आदमी होने के नाते और अभिव्यक्ति की आजादी होने के नाते मैंने अपनी बात आप सभी लोगों के बीच में रखी है और अगर किसी को बुरा लगा हो तो मैं उससे माफी चाहता हूं मेरे सब्द बूरे लगे हो और या कुछ भी तो किसी का दिल दुखा हो बट एक बात बदा दूँ खेशारी विया जिस दिन आपकी बेटी के उपर गाना आया था उस दिन सायद आपको कस्ट हुआ हो ना हुआ हो मुझे स खड़ा कर दे रहे हैं तो यह क्या किये कालर पकड़ करके दू थप्ला मार देने से होता है उसके बाद कितना हाथ गोड़ जोड़ना पड़ा है वे फायर अरवा में खाली ओके कर दिया होता तो कि नहीं हम फायर अपना जारी ही रखेंगे मनावन लगा था उसका यह बात क्यों गाएंगे हम ऐसे आदमी को क्यों रखेंगे अपने साथ जो गलत राय दे हमको मेनेजर मेनेजर बोलते हो यार यह मेनेजर वो मेनेजर यह बोलेगा वो सुनेंगे वो बोलेगा वो कान के कच्चे होया है कान के कच्चे समझते हैं फलाने आपको ऐसे बोला था मैं ल आई बाँ बॉलना हूँ किसी भी a music director को राइटर को आपको एक गाना दिया होगा दो गाना दिया होगा ऐस उसकी आप रोजी रोटी में चलाते हैं ना उसका उसका ठिम्मा लेते हैं हाथ कि आप उसको एसे भग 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 रगना कलए अज हो सकता समझ रहे हैं नहीं हो सकता और आपको अगर गंदगी करनी है तो आप अपने घर में बैठिए वहीं पे आप अपना टेबल लगाईए PGA खाईए ऐसा मोबाइल निकालिए लाइब आ करके गंदगी करिए इधर उधर इनके उपर छेटा कसी करना यह आपकी पुरानी राजनी थे चार लोगों को उधेडो नाम चर्चा में रहेगा अब यह बोल लेतने कि स्टार हो जाएगा यह हो जाएगा ऐसा कुछ नहीं यह आपकी सोची समझी चाल है कि मेरा पिच्चर आने वाला है मैं थोड़ा ट्रेंडिंग में रहूंगा मैं एक मिनट के लिए लाइव आओंगा पांसो लोग और बढ़ करके देखेंगे क्योंकि आपका सिर्मा आ रहा है उससे पता नहीं कौन बॉलिवूड का जो कुरियोग्राफर हैं उन्होंने कुरियोग्राफ कर दिया है मतलब आपने एक्टिंग किया उसकी मतलब कोई वेल्यू नहीं और आप अपने आपको बोले नंबर वन और जिसने कौरियोग्राफ किया आप उसका आड़ कर रहे हैं कि मतसर खान ऐसे कुछ है तो आप कुछ सुचिए आप कहां कहां गलत कर रहे हैं कैसे कैसे गलती कर रहे हैं यह आप कुछ नहीं हो आप बता रहे हो कि नहीं प्लाने ने कुरियोग्राफ किया है उसको मेरा पिच्चर मत देखना उसका कुरियोग्राफी देख लेना उसका क आपके उपर और जो आपके साथ है न वो आपको बोल नहीं पाते हैं एक बात और बता दूँ आपको बोल नहीं पाते हैं उनको भी हसी आती है ठीक है और भवान करें आपका इस्टार्डम ऐसे ही बना रहे हैं लेकिन मा बहन बहन बेटी की हिजद बेज करके वो इस्टार्डम अगर कमाना है तो या आप कोई दूसरा धर्म जो आइन कर लीजिए जहां पर ऐसा सौधा होता हो मा बहन बेटी को ताक पर रख करके कोई काम नहीं करना चाहिए गलत है और जितने लोग आपके भी सपोर्टर्स देख रहे होंगे इसमें दो चार दस की कितना बोलत है तो उनसे भी ही कहना चाहूँगा कि आप अगर उनको वाकई में अपना फैन मानते हो मतलब उनका फैन अपने आपको मानते हो न तो उन्हें अच्छी सला दो अच्छी चीज बताओ अला एक लाइन से मैं मैं मैंटर रिजेक्ट करता हूँ नहीं भईया यह गाना आ चुका है यह नहीं गवाएगा किसी सिंगर ने गाया है नहीं भईया अरे तब तू बना कहें के बना है भईय क्यों बना है जिसमें गाया है न आपके लिए एक गाना पता है कुछ नहीं है एक आदमी सोच है कि हम चलेंगे आशिश्वर्मा के गाना बनाएंगे तो जेब में दसज़ार लेकर के निकलता है करजे से बहुत मुश्किल से करज लेकर के वो निकलता है और एक कंपनी है जो आपके साथ पर्मानेंट रहती है वो उठाएगी लपाक से गवा देगी कि लव एक राइटर है आपके बहुत पेटेंट वही फार्चुनर से चलते होंगे साया पता लगा है किना के दिया इलबाव हो तो वो तुरंत मैटर चेंज करके दम धराम से थ तोड़ा सा पॉंच लाइन वही साया के लुगा लुगा के साया चोली के पेनानी की जनानी का बोलाला कुछ भी कर दो बस हो गया यह सब बिलकुल बन करिए और जो जो कर रहा है वो लोग बन कर दें प्लीज क्योंकि आए दिन यह सब चीज़ें अच्छी बात नहीं है इसी लिए हुआ ना कि मेरे फिल्म आ रही है इसमें कंट्रोवर्सी करेंगे तो सारे इस्टार के मुँपे मेरा बिना कहे नाम होगा बात असली यह है पागल नहीं है आशिश बर्मा आईस की तयारी करके इंटर्व्यू छोड़े हैं इंटर्व्यू छोड़े हैं ठीक है और जो भी हमारे साथ रहे हैं उनको पता है अपने सौक से इस लाइन में हूं कभी किसी और लटा सीदा बरदास नहीं किया और अर्णीती सबकी रणीती हमारे हां फूरा सिस्टम से चलता है अब कौन क्या करेगा क्या करेगा कौन क्या करने वाला है सब का कुंडली रखा हूं लेकिन उसमें जो है बहुत कलत निकल healthy में जाग जाग करके आपके साथ कान किया, पैसे बाकी लगाया, मेनेजर बदल दिया आपने, आज भी पैसा बाकी है, काना आप इधर उदर गा रहे हैं, तो इन सब चीजों से थोड़ा सा महराज, आप शमलिए, वापस आईए, इंडस्ट्री बहुत प्यारी है, बहुत प् बच्चे को आप टाइम दे पाते हैं, क्या कर पाते हैं, मुझे नहीं पता है, तो प्लीज आप ये सब छोड़ दीजिए, अब से भी, अगर आपको थोड़ी सी भी आपका जमीर है, आपके अंदर, और थोड़ी सी भी गिल्टी फील हो रही हो, तो प्लीज आप ये सब छ एक बात बोलूँ कि आप सिनेमा बनाते हैं ठीके किसी का भविश्य से नहीं बनाते हैं किसी को आप मरे हुए को आप जिन्दा नहीं करते हैं तो बहुत बड़ा काम नहीं करते हैं और लोग आपका सिनेमा पैसा से देखने जाते हैं और उसी पैसे से वो छोटे कलाकारों का भी चिनेमा देखने जाते हैं, वो छोटा नहीं है, क्योंकि अगर आपका आनन्द मंदिर में लग रहा है, तो उनका भी आनन्द मंदिर में ही लग रहा है, ऐसा नहीं कि आपका मल्टिप्लेक्स में लग रहा है, और उनका आनन्द मं काम दिया मर्टिप्लेक्स में हमारी फिल्म में जा रही है तो आप ने मुदसर खान से कोरियोग्राफी करा करके अपने सिनेमा का वह उसका कोई बड़ा नाम नहीं किया बोच्पूर इंडस्टी का बलकि उसका बेजिती हो गया किसाला वह आनन्द मंदिर में गुटका कहा के सब तुकता है उसी में हमारा पिच्चर चला है कुरियोग्राफ किया हुआ जिसका साउंड भी सही से नहीं मिली बढें संब मुद्धों पर मिली आप लोग एक जूत ही साहरी रभी भी सब लोग आप इन संब मुद्धों पर आयहे हम्म मल्टिपलेंक्स कर ला है ताकि हमारे इंडेस्ट्री और हमारे इंडेस्ट्री का आनेवाला भविष्य बड़ा बने इंडेस्ट्री क्रोथ करे उसका गाना उठा के गातो पाजत है हमरा लग फूलर गवा आरहां में कहा जालू सडिया जब जब पेनी लहँगा लखना हुआ तमाम और कब तक चलेगा यह सब कब तक आप नहीं रोग सकते इस बाढ़ को आज यह जो कलाकार हैं पहले तो बिना समय बिना पढ़े लिखे आते थे अब सीख करके आ रहे हैं आप अपने आपको बोलते हैं नो कि मैं पड़ा लिखान्यों में नतरी पर सूँ हूं ुआ लिटी चोका कि बेचा है अब वह काया अब परकाईद संगीत सीख के लोग रहे हैं तो जहांसे में पढ़ करके दो साल चार साल अपना केरियर वरवाद की हैं फिर इदर उदर भाग गए हैं तो ऐसे लोगों के भविज्य के साथ खेलना बंद कीजिए आपको ऐसा नहीं करना चाहिए इन लोगों का पाप आप नहीं बटोर पाएंगे और न कभी आप अपना पस्यताब कर पाएंगे बहुत बढ़िया मौका है आप अपने छोटे भाईयों से माफी मा मिलीजिए इसके अलामा कुछ नहीं कहेंगे ये एक छोटे भाई की राय है आपसे और दूसरी चीज़े कभी भी दुबारा तो लिएगा मत की किसका वकात कितना है कभी आ आज आप बहुत बड़े आद्मी है नमस्कार